नमस्कार, आप देख रहे हैं news 24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष samrat choudhary ने एक बार फिर से Lalu परिवार पर जोरदार हमला बोला है। आपको बता दूं कि Lalu परिवार को लेकर क्या कुछ samrat choudhary बोलते हुए नजर आ रहे हैं, यहां तक कि उनके संपत्ति को लेकर आड़े हाथों ले लिया है लालू प्रसाद यादव को। आपको वहीं पर बता दूं कि samrat choudhary का कहना है कि अगर बिहार में देश में कोई सबसे बड़ा लुटेरा है तो वो है लालू प्रसाद यादव। आगे और samrat choudhary ने Lalu परिवार को लेकर, लालू प्रसाद यादव को लेकर क्या कुछ बोला मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और बिहार के उप मुख्यमंत्री samrat choudhary ने बुधवार को राजद अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि laluyadav से बड़ा कोई लुटेरा नहीं है। उनकी पूरी राजनीति भ्रष्टाचार के इर्द गिर्द ही घूमती रही है। अपने सगे संबंधियों तक को टिकट देने और अन्य लाभ पहुंचाने के एवज में उन्होंने जमीन ली। उन्होंने कहा कि प्राइवेट लिमिटेड की तर्ज पर पार्टी चलाने वाले लालू प्रसाद यादव ने चुनाव में टिकट बेचकर कई सौ करोड़ वसूले हैं। यूपीए वन में रेल मंत्री बनने के बाद उन्होंने रेलवे के दो होटलों को लीज पर देने के बदले पटना के सगुना मोड़ के पास कोचर बंधुओं से साढ़े तीन एकड़ जमीन हथिया ली, जहां उनके दोनों बेटे बिहार का बिगेस्ट मॉल बनवा रहे थे। samrat choudhary ने कहा है कि लालू प्रसाद यादव ने रेलवे में नौकरी देने के लिए गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले हृदयानंद चौधरी और ललन चौधरी से पत्नी, बेटे और बेटियों के नाम पर जमीन लिखवा ली। राकेश रंजन और मोहम्मद शमीम को एमएलसी बनाने के लिए उनसे पटना की कीमती जमीन अपने परिजनों के नाम पर करवा ली। वे थोड़े दिन पहले तक बेटे को मुख्यमंत्री बनाने के लिए तरह-तरह के षड्यंत्र करते रहे हैं। डिप्टी सीएम ने आगे कहा कि लालू प्रसाद यादव की नजर में विकास का मतलब केवल अपने परिवार को आगे बढ़ाना रहा है। गरीबों के नाम पर राजनीति करने वाले लालू प्रसाद यादव ने भ्रष्टाचार के जरिए अपने परिवार की अमीरी बढ़ाई और अकूत बेनामी संपत्ति का अंबार खड़ा किया है। बिहार के गरीबों, पिछड़ों से laluyadav का कभी कोई सरोकार नहीं रहा। बेटे बेटियों को राजनीति में स्थापित करने के लिए उन्होंने बिहार को बर्बाद किया है। लालू और उनके परिवार को बिहार की जनता कभी माफ नहीं करेगी और ना कभी करने वाली है। एक बार फिर से आपको बता दें, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष samrat choudhary Lalu प्रसाद यादव पर लगातार हम, हमलावर हैं। वहीं उन्होंने Lalu परिवार की संपत्ति को लेकर आरजेडी सुप्रीमो को आड़े हाथों लिया है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और बिहार के उप मुख्यमंत्री samrat choudhary ने राजद अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव पर जोरदार हमला बोला है। साथ ही साथ कहा है कि laluyadav से बड़ा कोई लुटेरा नहीं है। बिहार से लेकर देखिए, पूरे देश में लेकर देखिए, इनके इतना बड़ा लुटेरा कोई नहीं है। उनकी पूरी राजनीति भ्रष्टाचार के इर्द गिर्द ही घूमती रही है। अपने सगे संबंधियों तक को टिकट देने और अन्य लाभ पहुंचाने के एवज में उन्होंने जमीन ली है। उन्होंने कहा कि प्राइवेट लिमिटेड की तर्ज पर पार्टी चलाने वाले लालू प्रसाद यादव ने चुनावों में टिकट बेचकर कई सौ करोड़ वसूले हैं। यूपीए वन में रेल मंत्री बनने के बाद उन्होंने रेलवे के दो होटलों को लीज पर देने के बदले पटना के सगुना मोड़ के पास कोचर बंधुओं से साढ़े तीन एकड़ जमीन हथिया ली, जहां उनके दोनों बेटे बिहार का बिगेस्ट मॉल बनवा रहे थे। samrat choudhary ने कहा है कि लालू प्रसाद यादव ने रेलवे में नौकरी देने के लिए गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले हृदयानंद चौधरी और ललन चौधरी से पत्नी, बेटे और बेटियों के नाम पर जमीन भी लिखवा ली है। तो जैसा कि आपने सुना, samrat choudhary ने लालू प्रसाद यादव को लेकर क्या कुछ कहा है। samrat choudhary का साफ तौर पर कहना है कि अगर कोई बिहार में सबसे बड़ा धोखेबाज है या फिर कोई लुटेरा है तो वो लालू प्रसाद यादव है। आपको वहीं पर बता दूं कि samrat choudhary का ये भी कहना है कि ये सिर्फ परिवारवाद के लिए है, ये अपने बेटा बेटी को राजनीति में एंट्री दिलवा दिए हैं और ये नौकरी के बदले जमीन लेते हैं। कई लोगों से इन्होंने जमीन हड़पी है, कई लोगों से इन्होंने क्या कुछ लूटा है, ये तो आपको मैं बता ही चुकी हूँ। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।